अच्छा अनिल जी पहली चीज तो आपने बोला कि स्क्रीन देखके मज़ा नहीं आ रहा तो अनिल जी मज़े वाली क्यों आप आता है मतलब स्क्रीन तो बिल्कुल कह रही है कि क्या क्या बेचना है और कितना कुछ बेचना है और अनिल जी मैं थोड़ी कॉमेंटरी जुरूर सा ओवर रियक्शन है यह उसका बाउंस बैक है लेकिन उसके चलते मुझे लगता कि बहुत लोग सारे फिर सो तेजी में आ गए इंडसिंट बैंक साड़े तेरा सो पे HDFC बैंक, रिलाइंस, PSU बैंक, कैन बैंक ये सब शुरू कर दिया अनिल जी मेरी राए बिलकुल इंटैक्ट है कि मंदी अगर जादा नहीं थी, 11,000 नहीं है तो ये 12,500 की तरफ नहीं जा रहा ये सिरफ उस ओवर रियक्शन का जो रिबाउंड था, वो रिबाउंड है, इसमें फसना नहीं है अनिल जी अभी भी चाइना एफेक्ट है लोगों को समझ नहीं आ रही है और कितना आएगा, क्या आएगा और कैसे आएगा ये बाद में आप और मैं ही और हमारे साथ बहुत सारे अनिलिस उसके आंकडो, डेटा, डिस्रप्शन, बिजनस एफेक्ट की बाते करेंगे, वो कुछ टाइम के बात करेंगे, अभी समझ नहीं आ रही अनिल जी मार्केट में क्या होता है, कि जब भी कोई अच्छी या बुरी ख़बर आती है, तो जो एक नो ब्रेनर टाइप की होती है उसके एक रियाक्शन आता है, लेकिन मार्केट उस चीज़ को टेंपरेरिली डिफाई कर देती है, अच्छे को भी बुरे को भी, तो हमें अनिल जी चीज़े भी, लेकिन इसका अफेक्ट अनिल जी ज़रूर आएगा, इसलिए मैं कहता हूँ कि अनिल जी इस चीज़ को ध्यान रखना, अभी आपने कहा कि नहीं हारी, मेरी लिस अनिल जी बहुत लंबी है, मतलब एलेंटी भी बेस सकते हैं, रिलाइंस भी, इंड परसेंट चांस आज लोइस पे बंद होगा, और बारह हजार तूटता ही एक सौ पॉइंट का निफ्टी का फॉल और नजर आएगा, उसके लिए निफ्टी की स्ट्राटीजी भी है, तीस दोस्तों पे मैंने शुकरवार को दे दिया था सेल कोल सेर, आप ते नहीं और बार अनिल जी, I totally agree, totally appreciate, और आपको मैं hats off कहता हूँ कि आपने पिछले दो दूनों में मैंने देखा कि आप सेल कॉल दे रहे थे और लेना नहीं था, अनिल जी बहुत सारे कहाफते, मुहावरे डिसकस होए हैं, लेकिन हमने सबके बाद हमारी हिंदी की किताब होती थी, जो अनिल जी हम सबने पढ़िये पूरे इंडिया में आठवी तक, तो उसमें एक मुहावरा पढ़ते थे हम, कि सावन के अंधे को सब हरा ही नजर आता है, सो अनिल जी मेरा बाकी विवर सबसे है, कि हरा हरा इतना ना देखे और हरे अरे से बचके रहे, क्योंकि इसमें आधू है, फंष्टिक जिन की मेरा है, फाली लाल जाल तो क्या लाल, फाली हरा बिल्कुल शहय है, रई, दोनों हो तब तो मजा थे, आई अगरी आडिल जी, आई अगरी, बिलकुल, तो चले हम आपके पहले नफ्टी की स्टेजिए से शुरुआउं लाल तो हरा होगा तो ये तो पहले निफ्टी की स्टेडिजी से शुरुआत करते हैं ज़र दूस्तों यदि आप लोग बाजार में ट्रेडिंग या निवेस करते हैं और अभी भी ब्रोकरेज के नाम पर अपनी हजारों रोपाए बरबात कर रहे हैं तो अब बदलिए और दीज के सबसे अच्छे बड़े और सबसे भरोसिमन्द ब्रोकर जिरोधा के साथ जुड़िये जहां पर आपका ब्रोकरेज कुछ भी नहीं लगेगा ब्रोकरेज लगेगा तो सिर्फ इंटराजे ट्रेड में वह भी सिर्फ 20 रोपाए तो दोस्तों एकाउंट ओपनिंग की लिंक डिस्क्रिप्श इसका और इसके अनिल जी 11,900 की दो बेचनी है जिसका भाव है 26 रुपे के आसपास तो ये जो स्ट्राटेजी है वन इस टू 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 बियर स्प्रेड 12,000 की एक लेके 11,900 की दो बेचनी है ये सिरफ 12 रुपे में स्ट्राटेजी है और 11,800 तक सेफ है मुझे लगता है अनि काटता तो 12 रुपे होगा कॉस्ट और ये स्ट्राटेजी सेफ है अनिल जी नेक्स तीन दिन के लिए 11,800 तक तो मुझे लगता है कि यहां से 100.50 और निकलने के पूरे चास बने है किसी भी रीजन से बने ये स्ट्राटेजी जरूर बनानी चाहिए अनिल जी 12,000 की एक लेके 11,900 की दो बेचनी है कॉस्ट है सिरफ 12 रुपे परफेक्ट तो 11,900 की एक पूट खरीने है 65 रुपे में 11,900 की दो बेचने मैक्सिमम कॉस्ट 12 रुपे 11,800 तक से फिर आपको सपोर्ट करने के लिए 11,000 नहीं 12,000 की पूट आज दो पर 12 बज़े वाले शो में नितिन जी ने बेचे हों चाहिए मेरे पास है ना option, मैंने बोला, मैंने देखा ही नहीं था, आपने हाथ लाया, अब यहाँ पे अगर सचीन जी हाथ लाया तो मैं कैसे बोलूगा कि नहीं देखा था आपने, आप बात को समझे, आशी जी एक दम सही जगे बेटे हैं, और direction भी सही है उनका, तो चलिए आशी ज सारे स्टॉक्स ने ब्रेकडाउन दिया है, इसलिए मैंने लिस्ट इसलिए बोली कि जो जो जिसको पसंद है, क्योंकि सब लोग पूछते हैं कि बेस्ट पिक क्या है, आपके और मेरे कंट्रोल में तो नहीं है, हम direction identify कर सकते हैं, weak stocks identify कर लेते हैं, तो इसलिए मैंने बोला, L लेंटी भी खराब लग रहा है, L&T ने fresh sell signal दी है, अनिल जी NLT भी budget के बाद, PSU bank भी budget के बाद, सबको इतने अच्छे लगने लग गए थे, कैसे लग रहा था, कि इनके लिए बहुत अच्छी चीज़ आई है, और बहुत सारे stocks अनिल जी अगर आप analyze करें, कि budget के day से भी आज मतलब इस reversal के बाद भी उससे नीचे के बाव पे खड़े हो गए है, जिसमें sun pharma भी है, मारूती भी है, तो बहुत सारे stocks ने अनिल जी fresh breakdown signal दी है, तो मुझे लगता है कि market में बहुत cash cautious रहना चाहिए, आज intraday saw point के fall के बाद, I think बेचना इतना असान नहीं होता, reversal में बेचना जादा safe रहता है, लेकिन मुझे लगता है अने जी sell पर ध्यान देना चाहिए, अने जी यह तो मैं फिर बोल रहा हूँ, यह corona virus वाला का implication है, यह धीरे धीरे निकल के आएगा, और different different तरह से आएगा, मैं बहुत ground research कर रहा हूँ, कोई helicopter view की बात नहीं कर रहा हूँ, कई तरह की चीज़ें और stories निकल के आ रही है, अने जी आपको एक interesting aspect देता हूँ, कि बहुत सारा जो, जो मतलब raw material है, बहुत सारी industries का सारा चाइना से आता है, और इतना जादा उसमें breakage हो जाएगा, कि धीरे धीरे यह effects आपको सारे निकल के आते जाएंगे, तो मुझे जो packing material होता है, जिसको हम वो जो bubble pack जिसको कहते है, जो air वाला bubble pack होता है, जो packing material होता है, जिसको फोड़ते हैं आवाज निकल के आता है, जो अंदर हवा भरी जा रही है, यह घई है, जो निकला हुए वो चाइना में भरी हुई है, तो उसका भी cautious approach हो रही है, कि इसका effect कहां तक आ सकता है, so I think मैं और stories है थी कठी कर रहा हूँ, जो आपसे on air भी share करूँगा, लेकिन आजी जी इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, और overall जो market का structure है, नभी बोल रहा हूँ, वो सिरफ जो bounce back था, वो rebound था, बजट के over reaction को ले आवाज आती, कितना अच्छा लगता है, लगता है नहीं लगता है, सचीन जी, आपने नहीं क्या कभी जिनी में, मेरे बेटे को काफी आदत है, अनिल जी, जी जी बोलिए, अनिल जी एक चीज़ मैं करेक्ट करूँगा, ये बच्चों को नहीं, ये बड़ों को भी नहीं, अनिल जी, बहुत ज्यादा एंजोई करा है, अनिल जी, इससे बड़िया, देखो, दो ही तरीके है, अच्छे टाइम पास करने, या तो वो बबल फोडो आप, या मुमफल ही खाते रहो, उससे तीसरा कोई बड़िया तरीका है नहीं, जी कुरा जी, अनिल जी, बंस अनिल जी, इसका एफेक्ट किस तरह से कहां सकता है, तो I think, it is prudent to be cautious, और not to get carried away, कि ये market बहुत अच्छा है, और all said and done, हम 11.600 पे नहीं है, हम फिर 12.100 पे है, यहां पर रिस्क रिबॉट फेवरेबल नहीं है, ठीक बात है, आशी जी, कुछ नहीं तो कोई फार्मा स्टो की ले लो, ये तो अच्छा ही कर रहे है, इनको तो चीन से प्रॉब्लम भी नहीं है, और पेशन बढ़ेंगे, कम तो नहीं होंगे, अनिल जी, बिल्कुल ले सकते हैं, और अनिल जी, मेरा उसका टार्गेट जो एक साल का है, बता हो जो मैंने 2020 पिक्स में तीन एड किये हुए थे, भारती जो नहीं बेचना, आईसे इसे जो नहीं बेचना, और डिल्फ, डिल्फ में जबकि बजट के बाद से करेक्शन आई है, उसमें अनिल जी डीवीज एड करता हूँ, डीवीज का जो टार्गेट है, अनिल जी, अगर आप इसको कोई पेशन तो डीवीज लैग मेरी उसमें टॉप पिक है, अनिल जी के बिलकुल लेना चाहिए, और छोटे मोटे टार्गेट पचास सौ के लिए नहीं, कम से कम हजार रुपए के टार्गेट से अनिल जी उसको लेकर रखना चाहिए डीवीज लैब को, वा, आट सो हजार रुपए ब और दोस्तों साथ ही आपको बता दूं कि यहाँ पर एकाउंट ओपन कराने के लिए आपको अपना पी ओ ए यानि की पावर ओप एटो ने देने की कोई आवस सकता नहीं है, जिसको उप्योग करके हाली में देश के एक बड़ी ब्रोकर ने दोहजर करोड का घुटा ला किय तो दोस्तों एकाउंट ओपनिंग की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और लिंक पर क्लिक करके जिरोधा में अपना एकाउंट ओपन कराएगा